Hello everyone, I am Pradeep, welcome back to new video. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे iit Roorkee में जो हमारा एग्ज़ाम हुआ था, Non Teaching Recruitment हुई थी उसके लिए। तो रिज़ल्ट के बारे में क्या अपडेट है वेबसाइट पे देखेंगे कि अभी क्या वहाँ प्रोसेस चल रहा है और रिज़ल्ट आपका किस दिन आएगा, तो ये सब बात हम जानेंगे इस वीडियो के थ्रू। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे ही आप वेबसाइट पे आते हो तो वहाँ आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसमें मतलब हमारा एग्ज़ाम हुआ था नवंबर तेरह से लेकर इक्कीस नवंबर के बीच में हुआ था और हमारा रिज़ल्ट इसका अभी तक नहीं आया है क्योंकि काफ़ी स्लो प्रोसेस है। इन्होंने लिखा भी हुआ है कि हम रिज़ल्ट जनवरी में जारी करेंगे। तो पहले आंसर की आती है, उसके बाद क्वेश्चन पेपर आते हैं, फिर रिवाइज आंसर की आती है। और आज का जो अपडेट है वो ये है कि जो नंबर ऑफ़ कैंडिडेट जितने अपीयर्ड हुए थे एग्ज़ाम में उन सब का कैटेगरी वाइज डाटा यहाँ अवेलेबल वेबसाइट पे हो गया है। मतलब कितने बच्चों ने किस कैटेगरी से था वो और उसने एग्ज़ाम दिया था। तो जैसे बात करूँ मैं टू पॉइंट जूनियर असिस्टेंट के लिए, तो एससी के five four five zero four candidate ने एग्ज़ाम दिया था। उसके बाद एसटी के sixty five, O B C seven seven seven, E W S eighty six, दिव्यांग फोर्टीन। टोटल जो बच्चे थे वो थे नाइनटीन नाइन्टी फोर। हालांकि पहले जो डाटा था यहाँ पे वो नाइनटीन नाइन्टी फाइव का था, अब पता नहीं एक स्टूडेंट कहाँ गया। तो चलिए बात करें रिज़ल्ट की, तो रिज़ल्ट आपका जनवरी में लिखा हुआ है और अभी तक आया नहीं। तो ये मान के चलिए कि आपका अगले एक वीक यानी पच्चीस से पहले पहले आपका रिज़ल्ट आने के पूरे चांस हैं। पच्चीस जनवरी से पहले पहले आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर फरवरी में टायर टू एग्ज़ाम डिटेल, जैसे यहाँ लिखा हुआ है, एग्ज़ाम डिटेल आएंगी फरवरी में, ठीक है। और जो एग्ज़ाम होगा वो शायद आपका फरवरी सॉरी मार्च या फिर अप्रैल में हो सकता है टायर टू के लिए। सो ये अपडेट आपको देनी थी रिज़ल्ट के बारे रिज़ल्ट के बारे में, ठीक है। तो I hope आप सब अपने एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर रहे हैं, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं। आपका डाउट जो कोई भी हो आप कमेंट बॉक्स के ज़रिए हमसे पूछ सकते हैं इसके बारे में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.